तो हेलो गाईज आज की जो वीडियो का टॉपिक है हमारा वो है फ्यूज रजिस्टेंस जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं मेरे पास यह पर कुछ रजिस्टेंस रखे हुए हैं और आज की शुड़ो में हम यह बात करने वाले हैं कि आखिर हम इस तरह से इनको पता कर सकते हैं कि इनमें से कौन सा है और साहिसाथ इसमें यह भी पता करेंगे कि आखिर फ्यूज रजिस्टेंस की जो है वाटेज क्या होती एं ओम्स क्या होते हैं सारी टेल इस वीडियो में जानने वाले हैं हमारे कुछ सब्स्क्राइब के कमेंट साहे थे तो यह वीडियो जो यह जानते हैं कि आखिर इन सभी में से जो fuse resistance है वो आखिर कौन से है और आप उनको किस तरह से easily पता कर सकते हैं तो गाई चलिए सबसे पहले मैं आपको जो है इनको थोड़ा जूम करके दिखाता हूं जिससे आपको भी easily समझ मा जाएगा कि हाँ इसमें से जो fuse resistance है वो कौन सा है जैसे हैं इसमें आपको फोड़ी से और इसमें यहाँ आँपको तरह और इसमें आजकर आ एक आपकोिस में नजर नहीं कुछ भी नहीं आ ही है उपको साइन नजर नहीं बस थोड़ी सी है ठीक है तो चलिए अब हम इसको किस तर से पता करें कि आखिर resistance fuse वाला कौन सा है तो simple अब आपको इसमें ये देखना है जिसमें sign नहीं है हमारी इन में sign नहीं है तो मतलब कि ये जो है हमारा fuse resistance है और जो जिसमें sign आ रही है ये हमारा fuse resistance ये हमारे इसमें से कोई भी fuse resistance नहीं है तो सिंपल आपको यह तो पता चल गया कि आखिर किस तर से पहचान की जाती है नुर्मल सी बात है जिसमें साइनिंग नहीं है वह आपको यहां पर फ्यूज रिस्टेंस है चलि मैं आपको एक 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 जामपल देखे समझाता हूं इसको थोड़ा साइड रखता हूं और अब मैं जो है इस एलेडी बालब है कि मेरे पास इसको ओपन करके दिखाता हूं आपको और इसमें दिखाता हू लगा हूँ है कि इसमें से अलेडी बलब में इसमें एक यहां पर देखावा है और कभी-कभी, आप thankful है जिंकाल यह तो इसमें इस पर चमक नहीं होते जैसे यह है इस पर चमक नहीं है पर यह जो है मैंने दूसरे वाले LED डैवर में से निकाला है सिंपल आपको दिखाने के लिए और यहां पर आप गाई देख सकते हैं इस वाले में भी चमक कोई भी नहीं है यह भी मिट्टी से बना हुआ है अलग सा इसमें जो है कोई परदार रिस्टेंस वांखिर इसे किटने वाट तक आप और इसमें लगा हुआ है वहाँ थो और यहां आपको यहां पर चल जाएगाी इजली कि हाँ जो यह फ्यूस्स एय वह ठोड़ा नोर्मर से बड़ा होता है चलि नोर्मर से दिखाते हुआ को तो इस तरह के होते हैं उंडर र Sag法 इसर्कृट और difficult का फ्यूह सबाब जाएगा जल्दी जल्दी जल्द से हमना पड़ेगा वह सर्कुटों में से तो इसलिए हम जो है इसको एक से दो वाट के अंदर में बनाते हैं फ्यूज रिस्टेंस को ठीक है तो आपको यह जो चीजे हैं यह समझ में आ रही होगी अब आप गाई यहाँ पर देख सकते हैं एक में प्लेट दिखाता हूं आपको इसमें भी काफी देख सकते हैं यह वाला भी एक फ्यूज रिस्टेंस तो गाइज इस तरह से यह जो है यहाँ पर एक से दो वोट तक में ही बनाए जाते हैं जायतर में ली तो इसमें बना जाते हैं इससे ज़्यादा हो वो मुझे नहीं पता ठीक है अब आप यहाँ पर देखिए कि आखि जो है दो वोट से जादे का लग रहा है मुझे और यह पीसीवी खाफी बड़ी है और गाइस यह जो रिजिस्टेंस है यह में जो है ओम्स में आपके हाँ पचास ओम से जादा नहीं बनाए जाते होंगे तो बड़े सर्कुटों में लगते होंगे जैसे कि अभी मैंने तो काम तो कर देगा ऐसा नहीं कि काम नहीं करेगा पर मेंली क्या होता है कि अगर हम इसमें जादा ओम का लगा देते हैं तो हमारा जो फ्यूजर इस्टेंस है यह फुकने की बजाए हमारे अंदर के जो कंपोनेंट से उनको बेकार कर देगा मेंली यह जो है इसलिए ही इस से इसके लगा के और सिंपल हम अपने और सर्कुट को यहाँ पर प्रोटेक्ट कर ले दें तो इसलिए यह जो है मिली 50 ओम्स में ही जायतर बनाया जाते हैं तो बाकी गाइज I hope आपको जो है voltage समझ में आगे योगी ohm समझ में आगे योगी और साधी साथ आपको पहचान भी पता चल गए योगी कि आखेर जो normal resistance है वो कैसे होते हैं और जो हमारे fuse resistance है वो किस तरगे होते हैं तो बस गाईज अगर आपको एक वीडियो अच्छे लगी हो मिलते रहते हैं वहां आप सीधा मैसेज करके कोई भी पूशन यांपर पूछ सकते हैं तो बस आज की वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद